हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? उम्मीद करने सारे यूट्यूब ते फैमिली सारे ठीक हो सो। अच्छा जी, अज नी वीडियो है Spouse visa ने बारे विच, ते ओह् मैं अज्ज नाल कुछ अपॉइंटमेंटां सन उन्हां दियां, ओह् शेयर करना आ। उन्हां दी बायोमैट्रिक सी जेह्ड़ी, ओह् जनाब उन्हां दी पंदरां अक्तूबर सी। दो बायोमैट्रिक होर बी हैन, ओह् बी शेयर करना। उस तो पैह्ले तुसां चैनल सब्सक्राइब करो, वीडियो लाइक करो, वीडियो पूरी सुनेआ करो, वीडियो स्किप ना करेआ करो। जेह्ड़े बंदे आ रहे न शादी करके इत्थै यूके बिच, उन्हां वास्ते एह् वीडियो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और जिन्हां ने वीज़ा अप्लाई होया है उन्हां की सब्र करना चाहिए। अच्छा जी, अज नी वीडियो ये है कि मेरा एक दोस्त है, वो पाकिस्तान से यूके आया है दो दिन पहले, तो उससे मैं मिला हूँ, उससे मैंने सारी डिटेल पूछी है, तो उसने मुझे जो बताई हैं वो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आप जुड़े रहिए मेरी इस वीडियो के साथ, आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। जो भी बंदा यूके में शादी करके आ रहा है, ये उनके लिए बहुत गुड न्यूज़ है। अच्छा जी, उसकी जो है वो बायोमेट्रिक थी जो वो पंद्रह अक्टूबर की थी और उसको वीज़ा मिला है और उसको आज दो दिन हुए हैं यहाँ पे आया। उसने मुझे बताया था कि उसको बीस जो है नवंबर को या इक्कीस नवंबर को जो है पासपोर्ट मिला था। पासपोर्ट कलेक्शन की ईमेल उसको आई थी कि आके अपना पासपोर्ट कलेक्ट कर लो। उसने कोई पेड इंक्वायरी नहीं की, कोई उसकी प्रायोरिटी सर्विस नहीं थी, उसने वीज़ा जमा करवाया और सब्र किया। ठीक है, मैं आप लोगों को भी कहता हूँ जिसने वीज़ा स्पाउस जो है जमा करवाया हुआ है, आप सब्र रखो, इंशाल्लाह आपको जल्दी जवाब मिलेगा। पेड इंक्वायरी करने से आपको जवाब नहीं मिलता इतना जल्दी, वो आपको यही जवाब देते हैं कि हम जो है आपका केस चेक कर रहे हैं। ठीक है, अगर चेक कर रहे हैं ये आएगी या आप सेकंड ईमेल करोगे तो आपको यही आएगा कि केस जो है वो आपका लाइन में है, case is in the queue. तो वो ये दो चीज़ें हैं जो ज़्यादा जो है ना वो आपके ईमेल का जो है आंसर देते हैं पेड इंक्वायरी का। ठीक है, और दूसरी बात ये होती है कि आप जो है प्रायोरिटी सर्विस कर रहे हो, फाइव हंड्रेड पाउंड जो है पाकिस्तान से लोग दे रहे हैं, तो उसका यार कोई फ़ायदा नहीं है। जहाँ पे आपने इतना सब्र किया तो उस पर थोड़ा सा और सब्र कर लो, आपके लिए बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन होगी वो भी, ठीक है। तो वो अगर आप पाँच फाइव हंड्रेड पाँच सौ पाउंड एक्स्ट्रा दे के तो फिर भी आपने दो मंथ वेट करना तो उसका फ़ायदा नहीं है, आपके पैसे ज़ाया हो रहे हैं, ठीक है। और उसने जो है वो बीस तारीख को कलेक्ट किया है लास्ट मंथ में, तो उसके बाद उसने टिकट वगैरह चेक की है तो उसको टिकट जो है वो काफ़ी एक्सपेंसिव मिल रही थी इस्लामाबाद से मैनचेस्टर कनेक्टिंग फ़्लाइट थी वाया आई थिंक दुबई की है, तो उसने दुबई का बताया। तो मैं उससे यही बातें पूछ रहा था कि इसके लिए जो नया बंदा आ रहा है पाकिस्तान से यूके में तो उसको आने में प्रॉब्लम ना हो। बायोमेट्रिक डेट्स वगैरह जो है वो आप जो भी Spouse visa आपने जमा करवाया हुआ है, आप मुझसे अपनी बायोमेट्रिक डेट जो है वो शेयर कर सकते हैं। टाइम फ्रेम जो है अभी वो मैं आपको बता देता हूँ कि कितना टाइम आपको वेट करना पड़ेगा, लेकिन ये बताना होगा कि आपने कब जमा करवाया है, ठीक है। दूसरी बात यह है कि उसने टिकट बुक की है, फिर टिकट बुक करके तो वो आया पाकिस्तान, उसने जनाब एयरपोर्ट पे वो गया तो उन्होंने चेक किया सारा कुछ, तो वो क्लियर था। अच्छा जी, तो वो जो है वो इस्लामाबाद से उसकी फ़्लाइट थी, तो इस्लामाबाद से जो वहाँ पे चेकिंग होती है वो हमेशा जो है ना नया बंदा जब आता है ना, जो नया बंदा आता है ना उसके लिए प्रॉब्लम होती है वहाँ पे। प्रॉब्लम वो खुद क्रिएट करते हैं आपको तंग करने के लिए कि आपसे कुछ पैसे मिल जाएं, अदरवाइज़ कुछ भी नहीं वो कर सकते आपके साथ। जितने भी दोस्त ये वीडियो देख रहे हो, आप यूरोप किसी भी कंट्री में जा रहे हो तो आपको चाहिए कि आप जो है उनको पैसे मत दो। आपके पास सब कुछ है, डॉक्यूमेंट्स क्लियर हैं, आप उनको दिखाओ तो आप उनसे बहस भी कर सकते हो, इस बात पे आप राइट बनते हो। तो वो आपसे पैसे मांगते हैं, उसके बाद आप आगे जा रहे हो, ये जो है इंटर होते हो तो आपको बिला वजह जो है इंटरव्यू वो लेते हैं, इनका कोई अथराइज नहीं होता जी ये हो गया वो हो गया तो आप ये नहीं लेके जा सकते, वो नहीं, इतने पैसे देने पड़ेंगे, ये सब कुछ झूठ है। वहाँ पे आपको नहीं रोक सकते, उनका अथराइज नहीं है रोकना, ये सिर्फ आपको डराते हैं आपसे पैसे लेने के लिए। तो कुछ भाई हैं वो पैसे देते हैं, तो ऐसा ना किया करो। आपके एक ऐसा करने से वो और भी काफ़ी लोगों को तंग करते हैं। फिर आप ये वीडियो पूरी गौर से सुनो, आपको समझ आएगी सारी बातें। तो आगे जो है वो मैं आपको बताता हूँ, उसका जो वहाँ से वो क्लियर हुआ है इस्लामाबाद एयरपोर्ट से। कोई स्ट्रिक्ट नहीं है, कुछ नहीं है, ये सब बातें बनी हुई हैं जी। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे क्वेश्चन होते हैं, ये होता है, वो होता है, कुछ भी नहीं होता। तो उसके बाद वो दुबई के लिए निकला है। दुबई में उसकी थी चार घंटे स्टे, फोर आवर। उसके बाद वो उधर से आया मैनचेस्टर। तो जब मैनचेस्टर आया तो यहाँ पे भी उसके साथ कुछ ऐसा वैसा नहीं हुआ क्वेश्चन। लोग कहते हैं जी जो है आप यूके में एयरपोर्ट पे जाते हो तो आपसे जो है ये क्वेश्चन करते हैं बहुत ज़्यादा, ऐसा वैसा ऐसा वैसा कुछ भी नहीं हुआ। सिर्फ दो से तीन सवाल उन्होंने किए हैं और दो से तीन सवाल ही वो करते हैं, इससे ज़्यादा वो नहीं करते। अगर ज़्यादा वो करते हैं तो वो किसी वजह से करते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। वीडियो लंबी होने जा रही है, लेकिन आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। मैं आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन इसलिए दे रहा हूँ कि जो भाई नया आ रहा है पाकिस्तान से, आपको पता होना चाहिए कि आपने क्या करना है, कैसे सब कुछ हैंडल करना है अपने सर पे। तो वहाँ पे आपकी मदद कोई नहीं करेगा, आपने ख़ुद जो है अब उनके साथ बात करनी है। तो यहाँ पे ये होता है कि आप आ रहे हो ना काउंटर पे, तो काफ़ी बिज़ी होता है, एक बंदा नहीं होता, बहुत सारे जो है वो बंदे होते हैं, उनमें से आप भी हो। तो आप जो है जब आपका नंबर आता है उस क्यू में से आप जाते हो काउंटर पे, तो काउंटर पे जो है वो तीन जो है काउंटर ओपन होते हैं। एक काउंटर है जो वहाँ पे गोरा होता है, दूसरा काउंटर है जो वहाँ पे अरबी होता है, तीसरा काउंटर है जो वहाँ पे पाकिस्तानी बंदा होता है। तो आप पाकिस्तानी हो तो आप कोशिश करो कि ज़्यादा पाकिस्तानी के साथ जो है ना उसके सामने जाओ। अगर आप गोरे के सामने जा रहे हो तो वो भी आपसे नॉर्मल क्वेश्चन करेगा और आपने उसको जवाब देने हैं। अगर आप थोड़ा डिले करके उसके साथ दूसरे के पास चले गए हो जो पाकिस्तानी है, तो वो आपसे उर्दू में बात करेगा। मैनचेस्टर एयरपोर्ट है जो, या कोई भी यूरोप कंट्री में है, अगर कोई पाकिस्तानी है काउंटर पे तो आप उसके साथ अपनी ज़बान में बात कर सकते हो, उर्दू ज़बान अपनी जो है, तो वो आपसे उर्दू में बात करेगा जी कहाँ से आए हो, कहाँ जाना है, एड्रेस पूछेगा, और एक दो क्वेश्चन है नेम वगैरह जो है पार्टनर के, तो आपके ये दो तीन चीज़ें हैं, ये आपसे पूछेगा। उसके बाद आपको स्टैंप लगाएगा आपके पासपोर्ट पे, तो आपको बोलेगा कि वेलकम टू यूके। इतनी सी कहानी है। ये ये हो गया, वो हो गया, फ़लाँ बंदे के साथ ऐसा होता है, फ़लाँ के ऐसा ऐसा हुआ है, ऐसा वैसा कुछ नहीं है, ये सब झूठ है। लोग जो हैं यूट्यूब पे काफ़ी फेक न्यूज़ डाल रहे हैं, क्वेश्चन जी ये होते हैं होते हैं, वो ऐसे ही जो है ना बंदे को पागल किया होता है। तो बंदा पागल होता है उनकी ये वीडियोस देख के, लेकिन ऐसा वैसा कुछ नहीं होता। आराम से आओ, रिलैक्स होके आओ, आपको कोई बंदा तंग नहीं कर सकता। आप अपनी जगह पे राइट हो, आपको कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए। और दूसरी जो है इंग्लिश के बारे में, इंग्लिश जो है Level 1 जो है आपने करना है, तो वो भी जो है डॉक्यूमेंट्स वगैरह अगर किसी को चाहिए वो भी मैं आपको शेयर कर सकता हूँ। उनके जो क्वेस्ट आंसर हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि कौन से आंसर हैं कौन से नहीं हैं, तो वो मैं एक वीडियो बनाऊँगा। अगर उससे पहले आपको किसी ने वो क्वेश्चन जो है आंसर वो चाहिए हो, कोई भी उनके जो लेटर्स होते हैं वो सारे मेरे पास मौजूद हैं। अगर किसी की मतलब हेल्प हो जाए तो वो अच्छा है, आप मुझसे वो उस बारे में बात कर सकते हैं। तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, वीडियो लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह।